कैसे है दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी यूट्यूब चैनल। तो आज का वीडियो है वो स्टॉक स्पेसिफिक है और स्पेसिफिकली मैं आज के वीडियो में जो है बात करने वाला हूँ वो स्टॉक के बारे में, जिस स्टॉक की हमने जो है अक्सर मैंने आपको बात किया था और उस स्टॉक के बारे में मैंने जो है पहले भी आपको बता रखा था कि यहाँ पर जो है कुछ लेवल अगर ब्रेक होते हैं तो हमें उसमें जो है एकदम से एक्टिव हो जाना है और वहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। तो साथ ही साथ में मैं ये भी बताऊँ कि वहाँ से हम अगर एग्जिट होते हैं तो हमारा फंड हमें कहाँ पर शिफ्ट करना चाहिए और किस स्टॉक के अंदर हमें जो है अपने फंड को लेकर जाना चाहिए, तो जिससे कि अपना जो है कहीं ना कहीं अपना फंड है वो सेफ्टी से प्ले करे और हम जो है अपने पैसे को भी सेव कर पाए और उसकी परफॉर्मेंस को भी थोड़ा जो है अच्छे से पॉजिटिव साइड जो है लेकर जा पाए दोस्तों। तो आप अगर नए हैं हमारी इस यूट्यूब चैनल पे तो दोस्तों हमारी ये जो यूट्यूब चैनल है, ये जो वीडियो है इसको आप जो है लाइक कर दीजिए और हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन है वो ऑन कर दीजिए ताकि आपको जो है फ्रीक्वेंटली नई नई अपडेट जो है मिलते रहे दोस्तों। तो दोस्तों चलते हैं हम आ, सीधा जो है निफ्टी के सॉरी जो है एमआरपीएल के स्टॉक के चार्ट के ऊपर और वहां पर हम जाकर देख लेंगे एक बार कि किस हिसाब से जो कुछ भी मूवमेंट चल रहा है वो किस हिसाब से और कहां तक जो है पहुंचा है। और हमारी बात हुई थी उसकी कि 98 97 के आसपास कहीं ना कहीं स्टॉप लॉस अपना हिट होता है तो हमें जो है उस स्टॉक में से एग्जिट होना है और आगे जो है थोड़ा सा हमें जो है ध्यान भी रखना है दोस्तों। तो दोस्तों आज जो है तारीख 23/10/2023 है और जैसा हमारा बात हुआ था कि कहीं ना कहीं जो है निफ्टी में डीप आने की संभावनाएं हैं और निफ्टी जो है कहीं ना कहीं मुझे लग रहा था, जैसा हमारा पहले भी बात हुआ था कि नीचे की साइड में आएगा और उसमें जो कुछ भी जो मूवमेंट होने वाला था आज हुआ है वो हमने जो है बात की थी। अभी जो है तीन बज रहे हैं और मार्केट अभी चालू है और आज ही के दिन का वीडियो है, आज ही अपलोड होगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम रिलायंस के बारे में। रिलायंस में मैंने आपको बताया था कि अपना स्टॉप लॉस जो है बाईस सौ अस्सी के आसपास है और बाईस सौ अस्सी पे अपना स्टॉप लॉस हिट होने के बाद अभी जो है रिलायंस बाईस सौ छियासठ के आसपास कहीं ना कहीं घूम रहा है। तो ये है कॉन्ट्रा ट्रेड आप ले सकते हैं, पर उसमें रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो है थोड़ा सा आपको जो कहीं ना कहीं एक रिस्क ज़्यादा रहेगा। दूसरी बात, निफ्टी के अंदर मैंने बताया था दोस्तों, तो मेरा प्रॉमिस जो था वो कंप्लीट हुआ। यहाँ पर मैंने बताया था आपको कि उन्नीस हज़ार तीन सौ के आसपास कहीं ना कहीं निफ्टी जाएगा और अभी जो है मेरे सिस्टम पे कहीं ना कहीं उन्नीस हज़ार तीन सौ दो के आसपास का लेवल जो है निफ्टी में मार्क हो रहा है और वो मुझे दिखा रहा है। तो अभी भी दोस्तों ये जो है हो सकता है ये गिरावट खत्म हो जाए यहाँ से, बट अभी ये कंफ्यूजन मोड में है और ये कहीं ना कहीं उस जोन में निफ्टी आ चुका है जहाँ से कहीं ना कहीं निफ्टी को जो है ऊपर की साइड में निकलना चालू होगा। अभी कल दशहरा है तो दशहरा से लेकर दीपावली तक कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है निफ्टी ऊपर की साइड में निकलना चालू होगा। और अभी जो है जो कुछ भी उसमें गलत होना था, जो जितना भी बुरा होना था, वो ऑलमोस्ट मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं हो चुका है। और उसको हम फिर से एक बार एनालाइज कर लेते हैं छोटी टाइम फ्रेम में जाकर, वन आवर टाइम फ्रेम में। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए सी वेव का जो अपना इंटरप्रिटेशन था वो कहीं ना कहीं सही साबित हुआ है, हंड्रेड परसेंट अपना सही साबित हुआ। और मैंने आपको बोला था कि 19,830 के आसपास से मैंने आपको बोला था इसको शॉर्ट कीजिए और 19,300 के आसपास का टारगेट रखिए। और ये जो टारगेट है दोस्तों विद इन वन वीक ये जो है अचीव होता हुआ हमें दिखा है। कहीं ना कहीं छह दिनों के अंदर हमें 600 पॉइंट तक के टारगेट जो है निफ्टी में देखने को मिले हैं, जैसे हमारी बात हुई थी। अभी यहाँ से क्या हो सकता है, तो अभी वन आवर टाइम फ्रेम में बात करें और उसके साथ ही साथ डेली टाइम फ्रेम में बात करें तो सी वेव जो है डेवलपिंग मोड में है। और कभी भी अभी एक ऐसा सिनारियो जनरेट हुआ है कि रिवर्सल जोन में कहीं ना कहीं निफ्टी आ चुका है। यहां से कभी भी निफ्टी ऊपर निकल सकता है। मान लीजिए कल तो छुट्टी है दशहरा की, और मगर परसों या उसके बाद में भी ये वीक में उसका जो बॉटम बनना था कहीं ना कहीं बन चुका है और अभी निफ्टी कहीं ना कहीं ट्राई करेगा ऊपर की साइड वापस जाने के लिए। ठीक है, उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठानवे तक जो है निफ्टी जा चुका है नीचे की साइड में दोस्तों, और 280 तक गया है वैसे तो यहाँ पर सिस्टम पे हमें दिखा रहा है। तो अभी संभावनाएं हैं ऊपर वापस निफ्टी की चलने की। ये बात हो गई निफ्टी के अंदर। डेली टाइम फ्रेम से भी मैं बोलूँ तो यहाँ पर भी मैंने जो लाइन जो ड्रॉ करके रखी थी मिनिमम रिक्वायरमेंट वाली वो अचीव हो चुकी है। अभी मैक्सिमम अगर हम बात करें तो यहाँ से और नीचे जाने के लिए 200-300 पॉइंट और जा सकता है, बट उसका हम जो है अंदाजा ऐसे नहीं लगा सकते हैं। ओवरऑल ये सारा जो जोन है, ये सो जो जोन है यहाँ से हमें शॉर्ट करने में थोड़ा ध्यान रखना है और लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप करने में निफ्टी में जो है ज्यादा बिलीव करना है। तो निफ्टी में बात कर ली, रिलायंस में मैंने बात कर ली। नेक्स्ट जो चीज है बैंक निफ्टी, तो 43,600 मिनिमम रिक्वायरमेंट मैंने बोला था, 43,600 तक जो है बैंक निफ्टी को आना था, आ चुका है। अभी जो है बैंक निफ्टी वापस ऊपर चलना चालू हो सकता है और दोस्तों बहुत अच्छा चलेगा बैंक निफ्टी भी, ऊपर 47,000 तक बैंक निफ्टी जा सकता है कहीं ना कहीं। और ये देखते हुए शॉर्ट टर्म में मुझे बहुत एक अच्छा स्टॉक मिला है। एमआरपीएल में अपना स्टॉप लॉस हिट हो चुका है ऑलमोस्ट दोस्तों जो है नाइन्टी फाइव रुपीज़ के आसपास, नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास जो है एमआरपीएल ट्रेड हो रहा है। तो इसीलिए हमें जो है मैंने, मैं पर्सनली बात करूं उसमें से मैं एग्जिट हुआ हूं।
और अभी के लिए अगर मैं बात बताऊं तो मैंने जो है नई पोजीशन अपनी बंधन बैंक के अंदर बनाई है और दोस्तों बंधन बैंक के अंदर मैंने जो है कहीं ना कहीं अपना ट्रेड इनिशिएट किया है दोस्तों, ठीक है। तो बंधन बैंक में बहुत सारी चीजें हैं, आने वाले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, बट मैं पर्सनली अगर मैं बात करूं आपसे आपसे तो मैं जो है बंधन बैंक के अंदर अभी जो है बाइंग करने जा रहा हूं। मैंने बाइंग ऑलरेडी कर लिया है, एमआरपीएल को बहुत सारा क्वांटिटी जो है उसका मेरे पास था, वो मैंने बेचा भी है। तो यहीं पर मैं वीडियो को खत्म करता हूँ। लाइव मार्केट है, मेरा भी काम चल रहा है, मार्केट क्लोजिंग अवर में है, तो उसी हिसाब से मुझे जो है कुछ पोजीशन है जो है अभी एग्जिट करनी है और कुछ नई पोजीशन बनानी है। तो thank you for watching video दोस्तों, thank you very much. Emergency आया हूँ इसलिए मैं ज़्यादा डिस्कस, ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन नहीं करूंगा, खाली एक मेरा मैसेज आपके जो है पास करूंगा कि अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, हमारे नए जो है मास्टर ट्रेड एडवांस वन का जो कोर्स है वो लेना चाहते हैं, तो आपको जो है दोस्तों मैं ये कोर्स जो है पाँच हज़ार का कोर्स है वो इक्कीस सौ में मैं आपको अभी के लिए दे रहा हूँ। ऑफर है और मेरा लाइफ टाइम सपोर्ट भी है आपके लिए, तो आप कहीं ना कहीं जाकर वहां पर जो है कनेक्ट हो सकते हैं दोस्तों। यहीं पर मैं वीडियो को खत्म करता हूँ। Thank you for watching video, thank you very much दोस्तों।